नमस्कार दोर्टो स्वागत है आपका इस चैनल पे मैं हूँ स्वाथी और आज हम बात करेंगे तिलया डैम के बारे में तिलया डैम जारकंड के कोडर्मा जीले में सबसे अच्छे परेटो पस्थलों में से एक है तिलया डैम जिसका अर्थ है छोटी जील यह डैम बिहार जारकंड और पस्चिम बंगाल के लोगों के लिए एक परसित पिक्निक अस्थल है इसकी उचाइन 99.3 फिट है और लंबाई 1201 फिट है तिलया डैम दामुदर नदी की एक सहायक नदी बराकर उन नदी पर बनाया गया है यात्रा का सबसे अच्छा समय मांसून या सड़ियों के दौरान यानि जुलाई से फरवरी के महिने तक अच्छा माना जाता है क्योंकि इस दौरान डैम का जैलस पर अधीक होता है तिलया डैम काउड भाटन इकिस परवरी निसो तिरफन पर हुआ था इसका संचालन और परवंधन दामोदर भाटी निगम द्वारा किया जाता है तिलया डैम उस छेतर में स्थापिक किया गया है जिसमें मुख्य रूप से वन बंजर भूमी खेती योग्य भूमी आदी सामिल है तिलया बान वास्तों में दामोदर भाटी निगम के पहले चरन में निर्मीत सभी चार उदेश्य वांध का एक हिस्सा है और तमोदर नगी के कारण अक्सर होने वाली पाड़ को नियंतरत करती है इलया डैम पर्यटको को नौका दिहार की सुविदा पर्दान करता है डैम में पर्यटको के लिए डैम के चारो और बर्मन करने के लिए डबल डेकर लॉंस वाट के साथ का स्वीड वाट भी उपलब्द है यहां डेन के चारों और तालीस मिनट की सवारी परदान करता है बोटिंग के लिए टिकेट सुल्क वैसको के लिए 200 रुपे हैं कि यहां पर आप रेलिय और फ्लाइक से पहुंच सकते हैं तो जरूर आईए और इस जगा को एक्स्प्लोट कीजिए और इसी तरह के प्राइवल वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब जरूर करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में धन्याद जहिंद झाल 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 झाल